हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज बनाते हैं तम टेस्टी और हेल्दी सा नास्ता बहुत असान तरीके से बनाएंगे तो फ्रेंड्स जरूर से ट्राइं कीजेगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडि तालinek परण टीनास के टेश्टी से को पिना पानी के एक बार हमने पीस लेना है इस तरीके से मैंने इसको पीस लिया है अब ईसको एक बार चला लेगे चमर से बड़ाबर कर दिए अब इसमें टाल देंगे हम एकक funz से जही दजी भहाँ जादा क्ज़टा है तो आधा जादा कप चाहींब है है क्योंकि बैटर बहुत गाड़ा है बहुत साता गाड़ा हमने नहीं करना है इसको तो इस तरीके से देखे थोड़ा से पाने डाल के अच्छे से मिला लेंगे और बैटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसको 10-15 मिनट के लिए छोड़ देना है और इस तरीके से हमन बनाके त्यार करेंगे इसमें और कुछ भी नहीं डाल रहे हैं तो चलिए फटा-फट से नास्ता बना लेते हैं तो इसके लिए यहां पे एक तवा चढ़ा देंगे गैस पे तवे को अच्छे से गर्म करेंगे तेल यह घी लगा कि अच्छे से उसको ग्रीज करतेंगे उसके देड़ चमच के करीब हम बैटरी इसमें डालेंगे अच्छे से इसको फैला देंगे और जैसे ही यह उपर से पुरा सूख जाएगा इसमें थोड़ा सा घी या तेल लगाएंगे और बढ़िया से इसको सीख जाने देंगे चारो तरफ से तवे को थोड़ा सा उठाके घुमा पलट के सेखने की जरुतनी है इसको ऐसे ही निकाल सकते हैं और इसी तरीके से हम दूसरा भी बना के त्यार करते हैं दूसरी बार जब हम बनाएंगे ना तो तेल लगाने की जरुतनी है बस पानी डालके तवे को थोड़ा से ठंडा कर लेना है और उसकी बाद हमने बैटर जालना है अच्छे से फैला देना है और फिर इसको अच्छे से मेडियम आच पर पकने देना है जैसे ही यह उपर से ड्राय हो जाएगा थोड़ा सा गी या तेल लगाके इसको अच्छे से चारों तरफ से तवे को घुमा घुमा के पका लेना है तो यहां पर हमारा बहुत ह के तयार हो गए हैं इसे आप अपने मन पसंद चटनी के साथ सब कर सकते हैं बहुत ही सादा टेस्टी भी है और यह साथ के साथ बहुत ही हिल्दी भी है तो आप इसे जरूर से बना के ट्राइ कीज़ेगा और अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज के साथ तब तक के लिए बाई और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद